नौशकार दोस्तो ट्राइवल विद फ्रेडी के इस नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है आज हम आपको लेकर आएं हैं गांधी नगर के एक नए रेस्टोरेंट जिसका नाम है पतिकाश्रम निलया जो की स्थिध है अफकोर्स पतिकाश्रम में सिविल के ओपोजिट तो दोस्तो यहाँ पे आपको गुजराती ठाली खाने को मिलेगी तो आईए देखते हैं इस जगा के इंबियन्स और खाने के बारे में दोस्तो एक लुक की बात करें तो बहुत ही प्रीमियम लुक है इस जगा का और एक बहुत ही अच्छा फील देती है ये काफी फैली हुई जगा है और बहुत सारे लोग एक टाइम पे यहाँ पर खाना खा पाएंगे तो ओवरॉल लुक और फील के लिए बहुत ही बड़ा बोनस पॉइंट है इनका दोस्तो गर्मा गरम पानी से हाथ धुला के आपके खाने की शुरुवात होती है एक के बाद एक आइटम आपके प्लेट में डाला जाता है और बहुत ही प्यार से सभी जो सर्विंग स्टाफ है बहुत ही प्यार से प्रेम भाव से आपको खिलाते हैं और खाने के लिए मोटिवेट करते हैं तो दोस्तो इस थाली में परोसे जाएंगे चार सबजी, स्वीट, समोसा, ढोकला, सलाड, चाश और एक वेलकम ड्रिंक भी आपको दिया जाता है जिसके अलावा चाट भी आपको परोसी जाती है तो ओवरॉल बात करें तो इस डिश का जो प्राइजिंग है ये है 500 रुपे प्लस GST तो क्या इस प्राइज में ये डिश जस्टिफाइड है हमारे हिसाब से क्योंकि हम गुजराती थाली को बहुत पसंद करते हैं तो हमने और भी जगा पे गुजराती थाली ट्राइज की है जैसे ग्वाल भोग है, गोर्धन थाल है तो ये सब जगाओ पे जो प्राइजिंग का रेंज है वो 300 रुपे से 300 के बीच का है तो उसके हिसाब से same quantity, same number of items थोड़ा प्लस माइनस हो सकता है लेकिन 500 रुपे थोड़ा कम justified लगता है हाला कि overall एक premium feel और quality की बात करें तो no doubt quality अच्छी है लेकिन being from a middle class family क्या एक व्यक्ति यहां पे बार-बार आके इस थाली को खाना चाहेगा 500 रुपे खर्च के तो ये चीज़ पे हमारा थोड़ा suggestion है निलया टीम से कि कुछ USP उनको design करनी चाहिए ताकि और लोग आए और बार-बार आए एक बार नहीं बट बार बार आए तो ये हमारा feedback है दोस्तो service और जो food की quality है वो A1 है इसमें कोई दो राए नहीं है हाला के pricing थोड़ा जादा है लेकिन जो overall experience हमारा रहा वो बहुत ही positive रहा हम चाहते हैं कि और लोग आए इनके खाने को try करें हाला के taste हर एक व्यक्ति का अलग रहता है लेकिन हमारा ये मानना है कि सब को ये थाली जरूर पसंद आएगी सिर्फ एक pricing factor को लेके शायद काफी लोग ये सोच सकते कि ये थोड़ा pricing higher range का है बाकि overall बहुत अच्छा experience रहा और आप भी आईए और comment में बताईए आपका experience कैसा रहा Thank you very much